हाँ जी दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? सभी को नमस्कार। तो आज मैं घर के बेसिक सामान से एक बहुत ही लाजवाब रेसिपी आपको बनाकर दिखाऊंगी। तो आइए देखिए इसके लिए मैंने क्या-क्या लिया था। प्रेशर कुकर ले लिया है, उसमें तेल डाल दिया था। दो चम्मच तेल डाल के अच्छे से गर्म कर लूँगी। घर की बनी हुई उड़द की बरियाँ हैं, इनको तोड़ करके थोड़ा सा फ्राई कर लिया है। फ्राई करने के बाद मैं इनको साइड में निकाल लूँगी। अच्छे से फ्राई कर लेंगे जिससे कि ये पकने में पक जाती है अच्छे से। और ये देखिए लाल लाल सी हो चुकी हैं। अब मैं इनको निकाल लूँगी। अब यहाँ पर थोड़ा गरम मसाला लिया हुआ है, खड़ा जीरा और लौंग है दो, काली मिर्च है, दालचीनी है। इसको लाल करने के बाद दो प्याज लंबे लंबे काट लिए थे और एक हरी मिर्च डाल करके थोड़ा सा फ्राई किया और उसमें मैंने नमक डाल दिया। नमक डालने से प्याज अच्छे से लाल हो जाते हैं और जल्दी पक भी जाते हैं। तो मैं यहाँ दो मिनट इनको पका लूँगी। पकने के बाद यहाँ पर मैंने दो टमाटर ऐसे लंबे लंबे काट लिए थे, इनको भी मैंने ऐड कर दिया है। बेसिक मसाले थोड़े ऐड कर रही हूँ, हल्दी, मिर्च, गरम मसाला है और यहाँ पर मैंने थोड़ा सा जो है ना मीट मसाला ऐड किया है। आप ये ऑप्शनल है, आपके ऊपर है। तो ये सब्जी जब आप बनाओगे ना तो जो नहीं भी खाता है लौकी ना, वो मांग मांग के खाने लगेगा, ये मेरी गारंटी है। यहाँ पे मैंने कश्मीरी लाल मिर्च ऐड किया है जो कि थोड़ा कलर के लिए अच्छा कलर आ जाता है। और यहाँ पर जो बरिया मैंने लाल करके रखी हुई थी मैं ऐड कर दूँगी। फिर आधी कटोरी चने की दाल मैंने एक घंटा पहले भिगा दी थी और ये लौकी है, ये लगभग आधा किलो लौकी है और इनको मैं छोटे छोटे पीसेस में काट ली थी और इसमें ऐड कर दूंगी। दोस्तों मेरे बच्चे लौकी नहीं खाते हैं, लेकिन ये सब सब्जी जब मैंने बनाई ना तो <laughs> मांग मांग के खाई है उन्होंने। यकीन मानिए जब भी आप बनाएंगे तो ज़रूर ऐसे ही होगा आपके यहाँ भी। यहाँ पे मैं पानी इतना डाल रही हूँ कि लौकी और ये अच्छे से चने की दाल डूब जाए, बस इतना ही पानी डालना है और चार सीटी तक पकाना है क्योंकि चने की दाल पकने में थोड़ा टाइम लेती है। पकने के बाद इस तरह से इसका लुक था, बहुत ही टेस्टी लाजवाब सब्जी थी। खुशबू तो इतनी अच्छी आ रही थी कि यकीन मानिए अच्छी से अच्छी सब्जी इसके सामने फेल है। जो भी बनाते हैं आप मसालेदार उसके आगे ये फेल होगी ज़रूर, मेरी गारंटी है। आप बना के एक बार ज़रूर खाइएगा और मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा। और अगर मेरी रेसिपी आपको पसंद आई होगी लाइक शेयर कमेंट करना नहीं भूलिएगा, सब्सक्राइब ज़रूर से कर लीजिएगा दोस्तों। और ये देखिए इसका ये लुक है। बाय बाय दोस्तों।